एक बहुत बड़े पहाड़, लेट्स से माउंट एवरेस्ट, इसकी लेंथ कैसे नापी जाएगी यार? या आपके घर के आसपास एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, इसकी लेंथ मैं कैसे नापूं? सूरज में से कितनी दूर है, चाँद में से कितनी दूर है, ये कैसे नापा जाता है? क्या कोई सच में एक रियल इंची टेप लेकर पहुँचता है चाँद तक कि बेटा नापो कितना किलोमीटर हुआ? ऐसा तो नहीं है। तो इसको मेजर किया जाता है इनडायरेक्ट मेजरमेंट से। इनडायरेक्ट मेजरमेंट का कॉन्सेप्ट जन्मा सिमिलर फिगर से। जैसा आपने देखा होगा कि हम लोग मॉडल्स बनाते हैं, जैसे ताजमहल का मॉडल अगर आप बनाओ तो जो एक अच्छा मॉडल होगा वो ताजमहल का एक प्रोपोर्शनेट मॉडल होगा। यानी अगर ताजमहल की ऊंचाई एक किलोमीटर है मान के चलते हैं, तो हमारे मॉडल में उसको हमने वन सेंटीमीटर दिखाया होगा। One centimetre is equals to one kilometre. ऐसे ही सारे मॉडल्स तैयार किए जाते हैं और इनकी पढ़ाई को बोलते हैं हम सिमिलर फिगर्स। आज के इस लेक्चर के अंदर हम जानेंगे सिमिलर ट्रायंगल्स क्या होता है या सिमिलर फिगर्स का ज्ञान कैसे प्राप्त होता है। तो ये चैप्टर के अंदर हम बीपीटी यानी बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम, उसके बाद हम सिमिलैरिटी क्राइटेरियाज के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं अपना लेक्चर इन वन शॉट। चलिए, हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun nine ten के चैनल पर, जहाँ टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज जैसे कि आप लोग देख रहे हो कि मैं कराने वाला हूँ टेंथ क्लास का वन शॉट के अंदर ट्रायंगल्स चैप्टर। बड़ा ही डरावना चैप्टर लगता है बच्चों को ये। देखो, वैसे तो सरकार ने तुम्हारे लिए एक बहुत बढ़िया सा काम कर रखा है, इस चैप्टर को थोड़ा सा कम कर दिया है, थोड़ा सा नहीं बहुत सा कम कर दिया है, लेकिन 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 जो दो टॉपिक्स बचे हैं वो लिटरली बड़े इंपॉर्टेंट हैं हमारे इलेवेंथ एस्पेक्ट से भी और वैसे भी ग्रोथ एस्पेक्ट से भी अगर आप बात करोगे, जैसा कि अभी आपने इंट्रो में देखा, बड़ी जगह काम आता है यार सिमिलर चीजें, सिमिलर ट्रायंगल, सिमिलर फिगर्स, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना। तो आज हम सारा का सारा टॉपिक, पूरा का पूरा चैप्टर विद अच्छे अच्छे प्रैक्टिस क्वेश्चन विद थ्योरम का प्रूफ सब खत्म करने वाले हैं वन शॉट के अंदर। मजा आने वाला है। ट्रायंगल जैसा कि वादा किया था, काफी अच्छा स्कोरिंग चैप्टर है। ज्योमेट्री हमारी आज सारी खत्म हो जाएगी अगर हम ये आज खत्म कर लेते हैं तो। खत्म कर लेते हैं क्या मतलब क्या है, खत्म करेंगे और खत्म हो जाएगा, बहुत बढ़िया समझ में आ जाएगा, प्रैक्टिस बचेगी। तो शुरू करते हैं। पहला एस्पेक्ट जो मैं आज लेकर चल रहा हूं, जो सबसे पहला एस्पेक्ट हमारा ये होगा, वो होगा basic proportional theorem, yes, which is BPT. आपको पता ही होगा इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम यानी बीपीटी, और इसको हम थेल्स थ्योरम के नाम से भी जानते हैं, थेल्स थ्योरम, ठीक है ना। क्या होती है थेल्स थ्योरम, पते की बात बात करते हैं। पहले मैं आपको बता रहा हूं, फिर इसका प्रूफ भी कराऊंगा। कहते हैं कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, इसके अंदर डी और ई, देखो पहले मैं बीपीटी बताऊंगा, फिर मैं आपको सिमिलर फिगर्स के बारे में ज्ञान दूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स, और फिर क्वेश्चंस इनके भी आएंगे और इसके भी आएंगे। मतलब पहले बीपीटी के क्वेश्चंस, फिर सिमिलर फिगर्स, सिमिलर ट्रायंगल्स, इस तरीके से हमारी क्रोनोलॉजी रहेगी आज की। तो मान लेते हैं एबीसी एक ट्रायंगल है। अगर मैं कहूं कि जो डीई है वो पैरेलल है बीसी के, अगर डीई जो है वो बीसी के क्या है बच्चों, पैरेलल है, तो साइड्स जो होंगी, जो रिमेनिंग साइड्स होंगी वो प्रोपोर्शनेट होंगी, यानी एडी अपॉन में बीडी जो होगा वो बराबर होगा एई अपॉन में ईसी के। इस चीज को आपने याद रखना है। इस चीज को कहते हैं हम बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम यानी थेल्स थ्योरम, बीपीटी, ठीक है ना। ओके, बात समझ में आ गई। अब इसका एक कन्वर्स भी होता है, मैं दोबारा बताता हूं इसको। डी और ई अगर पैरेलल हैं, डी ई पैरेलल है बीसी के, तो जो डीई होगा वो पैरेलल है अगर बीसी के, तो एडी अपॉन में बीडी, एई अपॉन में ईसी के प्रोपोर्शनेट होगा। पूरे चैप्टर में इक्वल चीजें कम होंगी, प्रोपोर्शनेट ज्यादा होंगी, ठीक है ना। देखो अब हम बात कर लेते हैं कन्वर्स की, Converse of BPT, converse of BPT की बात करते हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर एक ये ट्रायंगल है, मतलब वाइस वर्सा, ये आ गया डीई, कहते हैं कि अगर एडी अपॉन में डीबी है और एई अपॉन में ईसी है, तो डीई जो होगा वो पैरेलल हो जाएगा बीसी के। डीई जो होगा वो बीसी के क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, पैरेलल हो जाएगा। बात समझ में आ गई, क्लियर है। अगर ये है तो ये आ जाएगा और अगर ये है तो ये आ जाएगा। I hope आपको ये सौदा समझ में आ गया होगा, क्लियर है, डन। इसको बोलते हैं बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम। आओ इसका प्रूफ देख लें। देखो proof is very important. Paper में प्रूफ कैसा आता है मैं आपको बताऊं। वो बोलेंगे state and prove, state and prove Thales theorem या बीपीटी, थेल्स थ्योरम। तो आपको ना ये स्टेटमेंट याद करनी है। देखो इसके दो कारण है। पहला तो अगर एग्जाम में आपसे पूछा गया कि थेल्स थ्योरम को प्रूफ करो और स्टेट करो तो, तो लिखनी पड़ेगी, स्टेट भी करनी है। और दूसरा कि अगर ये आया prove that if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points, अलग अलग points, the other two sides are divide in same ratio. तो पता कैसे चलेगा कि भाई बीपीटी है? तो याद करनी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी, ठीक है ना, कि ताकि हम उसको डीकोड कर पाए कि ये कौन सी थ्योरम है। आओ <laughs> तो प्रूफ देखते हैं। तो देखो सबसे पहले हमें बनानी पड़ेगी एक प्यारी सी फिगर, ठीक है जी। ये आ गई ए बी सी, ये आ गया डी और ये आ गया ई, ठीक है ना। तो गिवन क्या है, प्रेजेंटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, पूरे लेक्चर के अंदर प्रेजेंटेशन को भी देखेंगे हम लोग। गिवन क्या है कि जो इन ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है जी, जो डी ई है वो पैरेलल दिया हुआ है बी सी के, ठीक है जी। टू प्रूव, आपको प्रूव क्या करना है कि जो ए डी अपॉन में डी बी है वो ए ई अपॉन में ई सी के बराबर होगा। आपको ये प्रूव करना है। प्रूव करने के लिए हमको लगेगी थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन। क्या करनी पड़ेगी? कंस्ट्रक्शन। तो देखो हमें सबसे पहले तो ज्वाइन कर लेना है बीई को और सी डी को, ठीक है जी। और एक हमने यहां पर ऑल्टीट्यूड बनाना है इधर, और एक ऑल्टीट्यूड हमें यहां बनाना है इधर और इधर। तो आ, ये ले लेते हैं हम डी एम और ई एन, ठीक है जी। क्या किया बेटा, ज्वाइन कर लिया बीई को, बीई को ज्वाइन कर लिया एंड सी डी को ज्वाइन कर लिया, और हमने क्या किया, डी एम को परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है ए सी के ऊपर और ई एन को परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है ए बी के ऊपर। क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो ये दो कंस्ट्रक्शन किए, इनको ज्वाइन कर लिया और एक हमने ऑल्टीट्यूड ड्रॉ कर दिया। क्लियर है? आओ शुरू करेंगे प्रूफ। प्रूफ इंपॉर्टेंट है, पेपर में एक ही थ्योरम है जो इस चैप्टर में से बनी है वो यही है, तो आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। क्या कर रहे हैं जी, ध्यान से देखेंगे। Area of triangle A D E, A D E upon में B D E, area of triangle B D E. Area of triangle क्या होता है फटाफट कमेंट में बताओ। एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है? एरिया ऑफ ट्राइंगल होता है हाफ इंटू बेस। अब देखो ए डी ई का बेस हो गया ए डी, और हाइट क्या हो गई बेटा हमारी ई एन, हाइट क्या हो गई E N, half base into height. और बी डी ई का बेस हो गया B D, half B D, और हाइट क्या हो गई बेटा ई एन। देखो चाहे ये वाला ट्रायंगल हो चाहे ये वाला ट्रायंगल हो, ये लाइन आगे स्ट्रेच हो रही है और आप सब जानते हो एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल की हाइट बाहर ही गिरती है, ठीक है ना। तो ये एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, इसकी हाइट बाहर है, तो जो ए डी ई की हाइट है वही किसकी हाइट है बेटा, बी डी ई की हाइट है। बात समझ में आ गई, क्लियर है, हाँ या ना। तो बी डी आ गया इधर, हाइट इसकी भी क्या आ गई प्यारे बच्चों, ई एन आ गई, ठीक है जी। अब हाफ से हाफ कट गया, ई एन से ई एन कट गया, therefore area of triangle A D E जो रहा अपॉन में area of triangle B D E जो रहा वो क्या बच गया बेटा, ए डी अपॉन में बी डी। इसको ले लेंगे हम फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, हो गया बढ़िया से, इसको ले लिया हमने फर्स्ट इक्वेशन। नाउ अगर हम बात करें similarly area of triangle A D E दोबारा ले लेते हैं, अपॉन में एरिया ऑफ ट्राइंगल कौन सा बेटा, सी ई डी, इसको ले ले तो ये आएगा हाफ बेस, बेस कितना है बेटा हमारा ए ई, बेस है ए ई, और हाइट कितनी है बेटा हमारी डी एम, हाइट कितनी है डी एम। फिर यहां पर आ गया हमारा बेस ई सी और हाइट कितनी आ गई बेटा हमारी डी एम। पता था ना दोनों की हाइट सेम रहेगी, तो जो काम आपने ऊपर किया वही काम हम नीचे कर रहे हैं। हाफ से हाफ, डी एम से डी एम कट गया, तो therefore area of triangle A D E upon में area of triangle C E D A E upon में ई सी के बराबर आ गया। आया कि नहीं आया? इसको ले लेते हैं हम सेकंड, गॉट इट, ठीक है जी। अब देखो जो मुझे प्रूफ करना है ना वो ये रहा, this is equals to this. तो ये कब बराबर होंगे? जब ये बराबर होंगे। और अगर इसको देखेंगे तो इसका न्यूमरेटर तो बराबर है, डिनोमिनेटर बराबर नहीं है। क्या है डिनोमिनेटर? वो है बी डी ई और वो है सी ई डी। तो बी ई डी और सी ई डी को बराबर कैसे करेंगे? देखो कौन सा है, बी डी ई और सी ई डी, क्या ये दोनों ट्राइंगल बराबर हैं? आंसर इज यस, इन दोनों ट्राइंगल के एरिया बराबर हैं। क्यों बराबर है? क्योंकि दोनों सेम बेस और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई कर रहे हैं। हमने एक थ्योरम पढ़ी थी। तो देखो area of triangle, area of triangle B D E, B D E is equals to area of triangle C E D. क्यों? कारण क्या है? Triangles on same base and between same parallel lines are equal in areas, are equal in areas. Triangles between same base and between same parallel lines are equal in areas. बात समझ में आ गई? क्लियर है? तो इस कंडीशन को हम ले लेंगे थर्ड कंडीशन। बात समझ में आ गई? सॉर्टेड है, ठीक है जी। अब ध्यान से देखो, अब हमारा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड कंडीशन को अगर देखोगे तो हमारे एल एच एस दोनों के दोनों के आ चुके हैं बराबर। तो from First second and third, first second and third दोनों बराबर आ चुके हैं एलएचएस। क्या बचेगा खाली आरएचएस। आरएचएस क्या है? एडी अपॉन में बीडी किसके बराबर आ गया बेटा? एई अपॉन में ईसी के। ये आ गया हेंस प्रूव्ड, यही प्रूफ करना था आपको, ठीक है ना। देखो ना एलएचएस के अंदर न्यूमरेटर पहले ही बराबर था, डिनोमिनेटर अभी आपने थर्ड इक्वेशन से बराबर कर दिया, तो दोनों के एलएचएस बराबर आ गए, तो आरएचएस भी बराबर होगा। तो बड़ा समय लगाया मैंने इस थ्योरम के अंदर, उसका कारण सिर्फ एक ही था, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस तुम भी नहीं जानते रमेश बाबू, आपको भी नहीं पता, आ, क्योंकि ये इकलौती थ्योरम है। पहले तो चार थ्योरम होती थी पूरे चैप्टर में, तो कोई भी एक आ जाती थी, उसमें बीपीटी को हम लोग सबसे पीछे छोड़ते थे क्योंकि सबसे आसान यही होती थी। अब आसान तो ये अभी भी है, लेकिन एक ही बची है, एक ही बचने के कारण इसकी आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, प्रोबेबिलिटी। बहुत जल्द उसका भी वन शॉट कराऊंगा। चलो जी आगे बढ़े, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर कर लेना प्यारे बच्चों। अब हम इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, कुछ नहीं बहुत क्वेश्चन देखेंगे। <coughs> मेरा हमेशा से ना एक एस्पेक्ट रहता है कि मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूं। देखो mathematics is all about practice, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट समझा, लगा दो उसके जितने क्वेश्चन लगा सकते हो, फिर कहीं जाएगा क्वेश्चन, कहीं जाएगा पेपर, हो जाएगा सारा कुछ। तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है। तो देखिए क्या कह रहे हैं जी, हाँ जी, तो अभी मैंने हाल ही में एक area related to circle chapter कराया था, जिसमें मैंने कुछ फ्यूजन किया था क्वेश्चंस के साथ। ट्रायंगल्स के अंदर भी आ, मैं करना चाह रहा था, लेकिन वो टेक्निकल चीजें खराब हो जाती, डाइल्यूट हो जाती। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के अंदर हम लोग करेंगे, मजेदार क्वेश्चन बनाएंगे। यहाँ पर हम वैसे एंजॉय कर करके पढ़ लेंगे, ठीक है जी, बोरिंग नहीं होने देंगे। तो अब ये जो आ, ये क्वेश्चन आ गया, कह रहे फिगर्स दे रही है फर्स्ट और सेकंड दोनों में डीई जो है वो बीसी के क्या है, पैरेलल है। आपको ईसी निकालनी है पहले वाले में और सेकंड वाले में निकालनी है आपको एडी, ठीक है ना, बीपीटी लग जाएगी। आओ तो इन ट्रायंगल, पहले पार्ट की बात कर रहा हूं, इन ट्रायंगल ए बी सी जो डीई है वो बीसी के पैरेलल है, तो AD which implies AD upon में बीडी जो होगा वो बराबर होगा एई अपॉन में ईसी के, एई अपॉन में ईसी के। क्यों होगा अभी बताया ना, बाय बी पी टी, ठीक है जी। तो एडी कितना है 1.5, बीडी कितना है बेटा 3, एई कितना है 1, यहां पर आ गया हमारा ईसी, कट जाएगा, तो हमारी ईसी की वैल्यू आ गई 2 सेंटीमीटर। ईसी की वैल्यू क्या आ गई बेटा 2 सेंटीमीटर। क्लियर है, डन। अब चलते हैं सेकंड पार्ट पर, फिर वही इन ट्रायंगल एबीसी, जो DE है वो BC के पैरेलल। देखो प्रेजेंटेशन तरीका ही है। तो जो AD अपॉन में BD होगा, AD अपॉन में BD वो किसके बराबर होगा, AE अपॉन में EC के, ठीक है ना। AD कितना है बेटा, वही निकालना है आपको। BD कितना है बेटा आपका 7.2, ये कितना है बेटा 1.8 और ये कितना है 5.4। ये 1 पे कटा, ये 3 पे कटा, इस पे काटोगे तो 2.4 आ जाएगा। तो AD की वैल्यू आ गई 2.4 सेंटीमीटर। क्या आ गई, 2.4 सेंटीमीटर। गॉट इट, क्लियर है? चले आगे। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, बीपीटी को थोड़ा सा रिवाइज कर लेने के लिए यहाँ पर लिख भी दो by BPT. Got it, clear है? चलो <coughs> तो अब यहाँ पर एक नया क्वेश्चन आया, E and F are the points on the side P Q and P R. P Q R, तो ये आ गया ई और एफ, ठीक है ना, respectively of a triangle PQR. For each of the following cases you have to determine whether क्या ये EF QR के पैरेलल है या नहीं। देखो पैरेलल कब होगी, जब ये प्रोपोर्शनेट होंगे, जब ये सेम रेशियो में होंगे, यानी कन्वर्स ऑफ बीपीटी चेक करनी है आपको। तो पहले वाले केस में ये PE जो है वो 3.9 है, ठीक है जी। EQ कितना है बेटा, 3 है। PF कितना है, 3.6 है, और ये कितना दे रखा है, 2.4। चले देखो सबसे पहले निकालो PE अपॉन में EQ निकालो, 3.9 अपॉन में 3, तो दिस इज 1.3 बाय 1 आ गया, 13 बाय 10 समथिंग। ओके, अब हम निकालेंगे PF अपॉन में FR, PF अपॉन में FR निकालेंगे, वो है 3.6 अपॉन में 2.4, कट जाएगा पॉइंट से पॉइंट, 36 बाय 24, तो 12 के टेबल से देखा तो 3.2 आ गया, यानी 1.5 बाय 1 आ गया लगभग। तो क्या ये दोनों बराबर हैं? आंसर इज नो। तो सिंस PE अपॉन में EQ बराबर नहीं है PF अपॉन में FR के, तो therefore, therefore, therefore EF is not parallel to QR। क्यों भाई? Converse of BPT, converse of BPT. अब आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या ये, क्या ये पैरेलल हैं, इस केस में क्या EF जो है वो QR के पैरेलल हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी बता दो, ये आपको बताना है, ठीक है जी। ओके, अगर मैंने उसके ऊपर हर्ट भेज दिया यानी आप ठीक हो, नहीं भेजा तो समझ लो आप गलत हो, ठीक है ना। बात समझ में आ गई? ओके, आगे बढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन, अब हमें इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है बहुत जबरदस्त तरीके से। और मैं आपको बताऊं, जो हमारी 6.2 एक्सरसाइज है उसमें क्वेश्चन नंबर 3 से लेकर 10 तक सेम काम हो रहा है, बिल्कुल सेम। 70-80% क्वेश्चन जो है, मतलब एक क्वेश्चन का 70-80% पोर्शन जो है वो सब में सिमिलर है, सब में सिमिलर। एक रामबाण इलाज लगाना है, वो मैं तुम्हें बता देता हूं। एक रामबाण इलाज, आओ देखो क्या कह रहे हैं। In figure DE parallel to AC, जो डीई है ये रही, वो एसी के क्या है parallel. Let me change the colour of my marker. DE AC के क्या है पैरेलल है, और जो डीएफ है वो एई के पैरेलल है, जो डीएफ है वो एई के पैरेलल है। ये इसके पैरेलल आ गया और ये इसके पैरेलल आ गया। बात समझ में आ गई? ठीक है जी। प्रूव करना है बीएफ अपॉन में एफई, बीएफ अपॉन में एफई और बीई अपॉन में EC. Most of the cases में मैं आपको एडवाइस करूंगा क्या प्रूफ करना है, ignore it for a while, आप उसको इग्नोर कर सकते हो। आप सबसे पहले देखो कि पैरेलल लाइंस कौन सी हैं, ठीक है ना। सबसे पहले ये देखो बच्चों पैरेलल लाइंस कौन सी है। अब यहां पर ना two pairs of parallel lines हैं, एक है डीएफ और एई वाला। तो हम इस ट्रायंगल पे काम कर सकते हैं, ये वाले ट्रायंगल पर, ठीक है ना। हम पहले इस ट्रायंगल पर काम करेंगे, ए बी और ई ट्रायंगल में। तो यहां देखेंगे solution in triangle A B E, A B और ई ट्रायंगल में जो डी एफ है वो पैरेलल दे रखा है ए ई के, वो पैरेलल दे रखा है ए ई के। जो डी एफ है वो ए ई के पैरेलल है। अब पैरेलल है तो क्या होगा, ढंग से देखो, बी डी अपॉन में डी ए, बीपीटी लगानी है, जहां पैरेलल होगी वहीं बीपीटी लग जाएगी। बी डी अपॉन में डी ए, बी एफ अपॉन में एफ ई, बी एफ अपॉन में एफ ई, इसको ले लेंगे हम फर्स्ट, कारण हमारा वही है बाय बीपीटी, ठीक है। <coughs> बात समझ में आ गई, चलें आगे। ओके, अब हमको एक पैरेलल लाइन दे रखी है, कौन सी, डीई और एसी भी पैरेलल है। वो कौन से ट्रायंगल में है, एबीसी ट्रायंगल में है। Now in triangle ABC, now in triangle ABC, जो डीई है वो एसी के क्या है, parallel. DE is parallel to AC. तो फिर क्या होगा, बीडी अपॉन में डीए, दोबारा से बीडी अपॉन में डीए बराबर होगा बीई अपॉन में ईसी के। किसके बराबर होगा, बीई अपॉन में ईसी के।
इसको हम लिख देंगे second by BPT, by BPT. अब देखो सारे क्वेश्चन सेम है, मैं आपको यकीन दिलाऊं सारे क्वेश्चन सेम है। ये दोनों के एलएचएस देखो सेम है, तो आरएचएस ऑटोमेटिकली सेम आ जाएँगे। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या आया, बी एफ अपॉन में एफ ई बराबर आ जाएगा बी ई अपॉन में ई सी के। हैंस प्रूव्ड, यही प्रूफ करना था। लगभग सेम क्वेश्चन होंगे सारे, अभी दिखाऊँगा मैं आपको, देखना अभी। तो पहले उन ट्रायंगल्स पे धावा बोल दो जहाँ पर पैरेलल लाइंस के बारे में बात कर रखी है। अब जैसे डी एफ ए ई के पैरेलल था तो पहले मैंने इस ट्रायंगल को कंसिडर कर लिया, फिर डी ई और ए सी पैरेलल था तो मैंने बड़े वाले को कर लिया। कोई भी आगे पीछे कर सकते हो, दोनों में बीपीटी लगाने के बाद देखना एल एच एस या आर एच एस बराबर आ रहा होगा। तो अगर एल एच एस बराबर आ रहा होगा तो आर एच एस भी बराबर होगा, अगर आर एच एस बराबर आ रहा होगा तो एल एच एस भी बराबर होगा। सारे क्वेश्चन ऐसे ही हैं, आओ दिखाता हूँ। बट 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 यहाँ तक सारे सेम है, उसके आगे एक आध लाइन कुछ में एक्स्ट्रा या कम पूछी गई है, ठीक है ना। तो मतलब बेसिक कॉन्टेक्स्ट सेम है क्वेश्चंस का। <coughs> आओ अब जैसे ये क्वेश्चन है, ये फिगर दी हुई है, आपके पास भी होगी बुक्स में। डीई जो है वो ओ क्यू के पैरेलल है। डीई जो है, ये जो लाइन है वो इसके क्या है बच्चों, पैरेलल है, ठीक है ना। तो पहले एक एक देखो, पहले एक को ही पढ़ो और उसी में क्या लगा दो, बीपीटी लगा दो। ये इसके पैरेलल है तो इस ट्रायंगल में क्या लगा दो, बीपीटी। आओ ठीक है जी। अच्छा गिवन वीवन भी लिख दे क्या प्रेजेंटेशन, चलो गिवन क्या है, D is parallel to O Q and D F is parallel to O R. ये इसकी हैबिट जरूर डालें। प्रूफ क्या करना है वो भी लिख दो। प्रूफ करना है ई एफ जो है वो क्यू आर के पैरेलल है। अब शुरू हो जाओ प्रूफ, ठीक है ना। अब देखो किस ट्रायंगल की बात कर रहे थे हम लोग, in triangle P O Q, in triangle P O Q क्या पैरेलल है, ई डी जो है वो क्यू ओ के पैरेलल है, वो पैरेलल है क्यू ओ के, ठीक है जी। ई डी जो है वो क्यू ओ के पैरेलल है, तो क्या बना, पी डी अपॉन में डी ओ बराबर है पी ई अपॉन में ई क्यू के। पी डी अपॉन में डी ओ बराबर है पी ई अपॉन में ई क्यू के, पी ई अपॉन में ई क्यू के पैरेलल है, बराबर है। कारण वही है बच्चों, बाय बी पी टी, ये आ गया हमारा फर्स्ट। इसी प्रकार सिमिलरली इन ट्रायंगल दूसरा दे रखा है आपको कि जो डी एफ है वो इसके पैरेलल है, ठीक है जी। तो in triangle P O R, in triangle P O R इन ट्रायंगल पी ओ आर जो डी एफ है वो ओ आर के पैरेलल है, D F is parallel to O R, तो फिर वही काम हो जाएगा, बीपीडी लग जाएगी, पी डी अपॉन में डी ओ किसके बराबर होगा, पी एफ अपॉन में, अ, P E up, अ, सॉरी, पी एफ अपॉन में F R, P F upon में एफ आर। वहाँ से लाइट आती है ना, दिखता कम है थोड़ा सा, अरे आसान नहीं है भाई स्टूडियो में रिकॉर्ड करना। <laughs> चलो खैर, तुम भी जो काम कर रहे हो वो भी आसान नहीं है, पाँच सब्जेक्ट एक साथ झेलना, सैल्यूट हर एक बच्चे को, क्योंकि हम खुद स्टूडेंट थे तो हमें लगता था कि यार बड़ा अन्याय हो रहा है हम लोगों के साथ, ठीक है जी। लेकिन कहते हैं ना, आ, मेहंदी रंग लाती है पत्थर पे पिस जाने के बाद, सुरखरो होता है इंसान ठोकरे खाने के बाद या मेहनत करने के बाद। मतलब सुरखरू मतलब निखर के तभी तो आओगे ना जब मेहनत करोगे, ठीक है ना। चलो तो ये एक शेर बीच में से याद आ गया तो मैंने सुना दिया। चलो अब हमारा वही वाला प्रोसेस में हम पहुँच चुके हैं। देखो एल एच एस दोनों का सेम है तो आर एच एस भी बराबर आएगा। पी एफ पी ई अपॉन में ई क्यू जो हो जाएगा वो बराबर हो जाएगा पी एफ अपॉन में F R, P F upon में एफ आर के, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, ठीक है जी। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड बात करोगे तो दोनों के एल एच एस सेम है तो दोनों के आर एच एस भी क्या आ जाएँगे, सेम आ जाएँगे। तो पीई अपॉन में ई क्यू बराबर आ जाएगा पी एफ अपॉन में एफ आर के, आ गया। बट हमें इस बार ये प्रूव नहीं करना, अभी हमारा प्रूफ हो क्या गया है मैं आपको दिखाता हूं, समझना ये दूसरा टाइप का क्वेश्चन है। हमें अभी हमारा प्रूव हो चुका है कि जो पीई अपॉन में ई क्यू है यानी दिस अपॉन में दिस जो है वो बराबर हो चुका है दिस अपॉन में दिस के। हमें प्रूव करना है इस बारी कि जो ई एफ है वो क्यू आर के पैरेलल है, ई एफ जो है वो क्यू आर के क्या है, पैरेलल है। समझो ढंग से समझना। तो अगर हम बात करें, हम बात करें इन ट्रायंगल कौन सा, A P Q R, P Q R, अगर पीई अपॉन में ई क्यू बराबर है पी एफ अपॉन में एफ आर के, तो देयरफॉर ई एफ जो होगा वो पैरेलल हो जाएगा क्यू आर के। कारण वही है, converse of basic proportional theorem, ठीक है ना। अगर साइड्स प्रोपोर्शनेट है तो लाइंस क्या हो जाएँगी, पैरेलल हो जाएँगी। बात समझ में आ गई, क्लियर है। यहाँ तक हमने जो किया था अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ तक का कंटेंट यहाँ तक के कंटेंट से बिल्कुल सिमिलर था। अब ये वाला कंटेंट से आगे दो लाइन और जानी है बस आपको, आपको ये प्रूफ करना है कि ये दोनों लाइंस क्या है, पैरेलल। अगर भाई ये प्रोपोर्शनेट आ चुका है तो ये तो पैरेलल होगा ही होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है जी। चले आगे, अब इसी के जैसे और क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे।
जैसे ये मिल गया, आओ देखो बढ़िया क्वेश्चन है। Prove that a line drawn, अभी एक बहुत धमाकेदार क्वेश्चन आने वाला है। Prove that a line drawn through the mid point of one side of a triangle parallel to the another side bisect the third side. कह रहे हैं देखो देखो देखो, ये एबीसी आया, ये मिड पॉइंट है ई, ठीक है ना, और ये इसके पैरेलल है। प्रूफ करना है एफ बी क्या होगा, मिड पॉइंट। तो गिवन क्या है, गिवन क्या है, दोबारा पढ़ो। Prove that a line drawn through the mid point of the one side of a triangle parallel to the another side, ठीक है जी, bisect the third side. We have to prove that F is bisecting A and C, ठीक है ना। तो E is mid point, E is mid point on AB. E जो है वो मिड पॉइंट है AB पर, EF जो है वो पैरेलल है BC के। To prove, what do you need to prove, कि F is also a mid point on AC, mid point on AC। हमको प्रूफ करना है कि वो AC पर मिड पॉइंट होगा। प्रूफ देखते हैं, बहुत ही सिंपल सा प्रूफ है, ध्यान से देखो कि सिंस जो EF है वो BC के पैरेलल है। देखो रामबाण इलाज तो यही है भैया कि जहां दिखी पैरेलल वहां पेली बीपीटी। दोबारा बोलो, जहां दिखी पैरेलल वहां पेली बीपीटी। लिख दो कमेंट में, यही है पूरे टॉपिक का रामबाण इलाज बीपीटी का। तो अभी पैरेलल आ गई, अब बीपीटी पेल दो। एई अपॉन में EB is equals to AF upon में एफसी, एएफ अपॉन में एफसी। तो मैं एई को तो एई, क्या ईबी को एई लिख सकता हूं, क्योंकि ये दोनों बराबर है, because E is the mid point on AB. कारण क्या है, because E is mid point on AB, तो दोनों बराबर आ गए। ये सेम रहा, एएफ अपॉन में एफसी कट जाएगा, वन के बराबर आ गया, एएफ अपॉन में एफसी इधर भेज देंगे, इधर कर देता हूं। तो एफसी जो है वो एएफ के बराबर आ गया, जो एफसी है वो एएफ के बराबर आ गया, which implies, which implies F is also a midpoint on AC. जो F है वो AC का क्या है बच्चों, मिड पॉइंट है। बात क्लियर हो गई होगी आपको, I hope समझ में आ गया होगा। तो ऐसा इसका एक रिवर्स क्वेश्चन भी है, ठीक है जी, करना है उसको, आपने करना है उसको, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। तो इसी कॉन्टेक्स्ट पे पूरा टॉपिक चल रहा है। आओ जी, दो वक्त की रोटी छोड़ दो, मैं हर बार ही कहता हूं दो वक्त की रोटी छोड़नी है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन नहीं छोड़ना। बात समझ में आ गई? A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C. ठीक है जी, A B C D is a trapezium in which A B is parallel to C D. ठीक है जी, and its diagonal intersect each other at O. जो डायगोनल्स हैं वो ओ पर क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। Show that A O upon में बी ओ और सी ओ अपॉन में डी ओ, ये प्रूफ करना है, बात की बात है, ठीक है ना। अब देखो पहली बात तो यहां पर कोई भी ट्रायंगल नहीं है जिसके अंदर पैरेलल लाइन हो। पूरा बीपीटी इस पे डिपेंडेंट है कि एक ट्रायंगल के अंदर एक पैरेलल लाइन होनी चाहिए, यहां नहीं है। तो जब घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो हम टेढ़ी करनी जानते हैं। फिर देखो मैथ्स में तो बहुत सारे रूल्स हैं ना, टू से मल्टीप्लाई, टू से डिवाइड, इधर भी टू, इधर भी टू, है ना। ऐसे ही हम यहाँ क्या कर देते हैं, एक कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। कंस्ट्रक्शन करना तो हमें पहले ही आता है। देखो तो यहाँ पर ना आपको नीड पता होनी चाहिए कि कंस्ट्रक्शन कब करनी है। कई बच्चों का मेरे से हमेशा सवाल रहता है बच्चों कि sir how do we need to get know, English is very very high today, कि पैरेलल लाइन या कंस्ट्रक्शन या एक्सटेंड परपेंडिकुलर कब बनाना होता है सर, पता ही नहीं चलता कि इस फिगर में कंस्ट्रक्शन की नीड है या नहीं है। तो बेटा पहली चीज तो प्रैक्टिस, दूसरी चीज जरूरत महसूस हो तब। पहले आप हार जाओ ना सारी चीजों से, तब आपको कंस्ट्रक्शन पर जाना चाहिए। देखो इस पूरे क्वेश्चन के अंदर ट्रायंगल है, ट्रायंगल तो बहुत सारे हैं, लेकिन कई ट्रायंगल के अंदर पैरेलल लाइन नहीं है, और बीपीटी पढ़ रहे हैं और ट्रायंगल के अंदर पैरेलल लाइन नहीं आएगी तो बीपीटी नहीं लग पाएगी, ठीक है ना। तो पहले तो given A B C D is a trapezium in which जो ए बी है वो पैरेलल है सी डी के। To proof A O upon में बी ओ और सी ओ अपॉन में डी ओ, आपको करनी पड़ेगी एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन। आपको ड्रॉ करना पड़ेगा E O parallel to A B and parallel to C D. देखो ई ओ ड्रॉ करना है, ई ओ जो कि ए बी और सी डी के क्या होगी पैरेलल। देखो किसी भी एक के प्रूफ कर, बनाओगे पैरेलल तो तीसरे के तो ऑटोमेटिकली होगी, क्योंकि ए बी और सी डी तो ऑटोमेटिकली आपस में क्या थे, पैरेलल थे। तो ई ओ को आपने ए बी और सी डी के क्या बना दिया, पैरेलल। अब शुरू करते हैं बच्चों प्रूफ। प्रूफ शुरू करेंगे। अब आपको ट्रायंगल भी दिख रहा है और पैरेलल लाइन भी दिख रही है। कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है, ए डी सी, उसके अंदर ये क्या है, पैरेलल है। In triangle A D C, same first question जैसा हो जाएगा। A D C, E O is parallel to D C.
EO is parallel to DC. तो क्या हुआ, AO अपॉन में OC, AE अपॉन में ED के बराबर आ गया। AO अपॉन में OC, AE अपॉन में ED के बराबर आ गया बाय BPT। फर्स्ट इक्वेशन ले लेते हैं, ठीक है जी, सेम काम चल रहा है, हर जगह सेम चलेगा। अब इस ट्राइंगल में देखना बेटा, ADB में ये भी तो इसके पैरेलल है। कौन सा ट्राइंगल, फिगर घुमा लो अपनी, ADB ट्राइंगल में, इन ट्राइंगल ADB जो EO है वो AB के क्या है प्यारे बच्चों, पैरेलल है। EO जो है वो AB के क्या है, पैरेलल। तो देखो यहां से DO अपॉन में OB, DO अपॉन में OB जो होगा, या उल्टा कर लो क्योंकि हमें यहाँ AE अपॉन में ED चाहिए, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। हाँ जी, BO अपॉन में OD, एक ही तो बात है, या जब two by five, two by five के बराबर है तो फाइव बाई टू भी तो फाइव बाई टू के बराबर होगा ना। तो BO अपॉन में OD किसके बराबर होगा बेटा, AE अपॉन में ED के। यह आ गई second by BPT, by BPT। बात समझ में आ गया। तो जो BO अपॉन में OD AE अपॉन में ED के बराबर आ गया। ध्यान से देखना, दोनों के LHS सेम है, RHS सेम है, तो दोनों के LHS भी सेम आएंगे। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड क्या आया, AO अपॉन में OC बराबर आ गया BO अपॉन में OD के। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन जैसा ही हो गया, दो ट्रायंगल बीपीटी लगाई, दोनों के RHS सेम थे तो LHS भी सेम आएंगे, प्रूव हो गया। ठीक है ना, हल्का सा प्रूव रह गया है, बाकी सब कुछ प्रूव हो गया है। AO अपॉन में OC, BO अपॉन में OD आया, लेकिन हमें AO अपॉन में OB चाहिए, ये इधर चाहिए वो इधर चाहिए। तो एक छोटा सा एरो बनाकर आप इसको इंटरचेंज कर सकते हो। इस कॉन्सेप्ट को हम इन्वर्टेंडो, ऑल्टरनेंडो, कॉम्पोनेंडो, डिविडेंडो से किया जाता था। अब ये सारे शब्द हमारे, अ, कोर्स में नहीं है, ये आज से 10 साल पहले टेंथ में सिखाए जाते थे, अब नहीं सिखाए जाते। ठीक है ना, तो इलेवेंथ में थोड़ा बहुत सिखाया जाएगा, अभी नहीं। तो इसको यहाँ, इसको यहाँ लेके जा सकते हो। तो जो AO अपॉन में OB है वो OC अपॉन में OD है। कई बच्चे सोच रहे होंगे सर ऐसे कैसे लेके जा सकते हैं सर, बिल्कुल लेके जा सकते हैं। मान लो कहीं एक लगा है two by five, two by five के बराबर होगा बेटा, हाँ या ना। अगर मैं इसको इंटरचेंज कर दूं तो टू बाई टू जो होगा वो भी तो फाइव बाई फाइव के बराबर होगा। तो रेशियो में कोई बदलाव नहीं आएगा, इक्वल्स टू में कोई बदलाव नहीं आएगा। बात समझ में आ गई, क्लियर है। तो इसको लेके जा सकते हो, बस एक छोटा सा एरो बना देना। गॉट इट, क्लियर है। आगे बढ़े, चलो अब सबसे बेहतरीन क्वेश्चन पर आ गया हूं मैं। This is the most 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 important, most की पावर टेन इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। ये हमारी एनसीईआरटी का थर्ड क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स भी जाना पड़ता है। आओ, काम वही है जैसा सीखा है आपने। आओ, एल एम जो है वो सी बी के पैरेलल है, ये आपस में पैरेलल है, तो पहले इस ट्रायंगल में बीपीटी लगा दें, पैरेलल देख ली, बीपीटी पेल दो। तो इन ट्रायंगल कौन सा, A B C, A B C क्या है, एम एल जो है वो पैरेलल दिया हुआ है बी सी के, तो क्या हो गया, ए एल अपॉन में L C, A M upon में M B, A L upon में L C, A M upon में एम बी के बराबर आ गया। कैसे आ गया, बाय बीपीटी आ गया। इसको क्या ले लेंगे बच्चों लोग, फर्स्ट, ठीक है जी, ओके डन। अब इसी में ए डी सी ट्रायंगल में अगर आप चेक करोगे तो ये भी इसके क्या है बेटा, पैरेलल दिया हुआ है। कौन, एल एन जो है वो सी डी के पैरेलल है। आओ देखो, in triangle A D C, in triangle A D C जो एल एन है वो किसके पैरेलल है बेटा, डी सी के पैरेलल है। तो क्या होगा, वही ए एल अपॉन में L C, A N upon में एन डी आ गया, ए एल अपॉन में L C, A N upon में एन डी आ गया। यह आ गया बेटा by B P T second figure आ गई, आई कि नहीं आई, ठीक है डन। चलें, अच्छा जी, अब कहानी यहां पर आके रुक गई कि क्या ये दोनों बराबर हैं। देखो यस, इनके एल एच एस जो हैं वो आपस में बराबर हैं। सेम काम यहां पर भी हो गया जो हम करना चाहते थे। From first and second A M upon में एम बी जो है वो ए एन अपॉन में एन डी के बराबर आ गया फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड। तो देखा जाए तो ये भी क्वेश्चन वही है, लेकिन थोड़ा सा हर एक क्वेश्चन में एक्स्ट्रा पूछा जाएगा। अब जैसे इस क्वेश्चन की अगर गौर से देखो तो एक्स्ट्रा क्या पूछा गया है, ए एम अपॉन में एम बी नहीं है, ए एम अपॉन में एम बी नहीं है, ए एन अपॉन में पूरा है, ए बी है, चेक करो। और ए एन अपॉन में एन डी नहीं है, ए एन अपॉन में पूरा है। तो जब आपको डिनोमिनेटर में पूरी लेंथ चाहिए हो तो क्या करना है मैं आपको बताता हूं। You have to use this trick. सबसे पहले क्या कर दो, रेसिप्रोकल। क्या कर दो, रेसिप्रोकल। तो ये आ गया एम बी, ढंग से समझना ये ए एम अपॉन में एम बी को उल्टा लिख दिया, एम बी अपॉन में ए एम, और यहां पर एन डी अपॉन में ए एन लिख दिया।
Adding one both sides. Maths की खूबसूरती है ये कि दोनों तरफ कुछ करो तो कुछ होता नहीं है, कुछ करो तो कुछ होता नहीं है, लेकिन कुछ कुछ तो होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि हम कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं। I think आपको कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा। तो एडिंग वन बोथ साइड मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि आप कुछ भी कर सकते हो, हाँ या ना। ये आ गया प्लस वन, दोनों तरफ वन ऐड किया तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। क्या ले लिया? LCM, M B plus A N upon में A M, N D plus A N upon में ए एन। क्या आ गया? एम बी और ए एम, एम बी और ए एम मिलकर क्या बना बेटा? ए बी बना, नीचे ए एम है। एन डी और ए एन मिलके क्या बना? एन डी और ए एन, ए डी बना, अपॉन में ए एन आ गया। आपने रेसिप्रोकल किया था, दोबारा क्या कर दो बेटा? रेसिप्रोकल। देखो एडिंग वन करने से आपके आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ रहा, रेसिप्रोकेट करने से हो रहा है, लेकिन दोबारा रेसिप्रोकेट कर दोगे तो कोई, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब यहां पर आ गया दोबारा से ए एम अपॉन में ए बी और ए एन अपॉन में ए डी, ये प्रूफ हो गया, hence proved. The most important question of NCERT regarding BPT. Third question है आपकी बुक का, बेहतरीन क्वेश्चन में से एक, ठीक है जी। तो ये बेटा हमने कॉन्सेप्ट अपना फिनिश कर लिया सारा का सारा बीपीटी का। बीपीटी की एक्सरसाइज, अ, जो 6.2 है आप मक्खन के तरीके से आप कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं आएगी। Do every question, each and every, और do minimum these, इनको तो कर ही लो, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं सिमिलर फिगर्स पर, आओ चलते हैं सिमिलर फिगर्स। देखो क्या होती हैं सिमिलर फिगर्स, इनको जानने से पहले पहले आप चलो कॉन्ग्रुएंट फिगर्स पर। देखो कॉन्ग्रुएंट फिगर्स वो फिगर्स होती थी जिनकी शेप, कलर, साइज सब कुछ सेम होता था। कलर को अगर हम थोड़ा साइड में रख दें, वैसे तो कलर भी सेम होना चाहिए, लेकिन अगर हम शेप, साइज, एंगल्स, साइड्स सबको बोलें कि वो बराबर हैं, तो उन फिगर्स को कहते थे कॉन्ग्रुएंट फिगर्स। ये हमने बखूबी तरीके से नाइन्थ स्टैंडर्ड में जान लिया था। अब व्हाट इज सिमिलर फिगर्स? देखो सिमिलर फिगर की बात की जाए तो अगर मैं स्क्वायर की बात करूं तो दो स्क्वायर हमेशा सिमिलर रहते हैं। दो, एक ये स्क्वायर है और एक ये स्क्वायर है, ये दोनों हमेशा आपस में क्या है? सिमिलर। ये साइन होता है सिमिलर का। Two squares are always similar. अगर हम बात करें इक्विलेटरल ट्राइंगल की, एक ऐसा ट्राइंगल जो इक्विलेटरल है वो भी हमेशा क्या रहेंगे बेटा? सिमिलर रहेंगे, irrespective of the length of its sides and, uh, uh, एंगल्स तो सेम होते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अगर हम बात करें सर्कल की, दो सर्कल हमेशा क्या है बेटा, सिमिलर है। ऐसा क्यों हो रहा है, आओ बताओ। देखो सिमिलर करने के लिए वी नीड टू चीजें। पहला टू पॉलीगन्स, समझो ये इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, two polygons are said to be similar, are said to be similar if their angles are equal and sides are in proportion. जो इनकी साइड्स होगी वो प्रोपोर्शन में होगी, प्रोपोर्शनल होगी। बात समझ में आ गई? क्लियर है? इतना क्लियर हुआ आप लोगों को? अब यहां पर हम बात करोगे कि अगर ये साइड टेन है और ये साइड लेट से एट है, तो ये भी टेन होगी, ये भी एट होगी। जो रेशियो आएगा वो हर जगह सेम ही आएगा, और दो स्क्वायर में एंगल तो सारे नाइंटी होते ही होते हैं, ठीक है ना। अब अगर हम बात करें इक्विलेटरल की, ये छः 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 है, ये दो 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 है, तो भी ये क्या होंगे, सिमिलर, क्योंकि यहां पर ना मल्टीपल साइड्स नहीं है, छह इधर है तो दो इधर है, तो वो सारी छह हैं और वो सारी दो है। सर्कल में रेडियस की बात करोगे तो वैसे भी वन डायमेंशनल फिगर होती है, क्यों? क्योंकि यहां पर सिर्फ एक ही डायमेंशन है, सिर्फ रेडियस की तो बात हो रही है। टेन इधर, इसका मान लो पांच है और इसका तीन है, तो फाइव बाय थ्री। तो ऐसी फिगर्स हमेशा क्या होती हैं, सिमिलर। लेकिन अगर हम कॉन्ग्रुएंट, सॉरी सिमिलर ट्रायंगल्स की बात करेंगे, जो कि इक्विलेटरल नहीं है, नॉर्मल है, तो ऐसे ट्रायंगल सिमिलर कहे जाएंगे जिनके सारे एंगल बराबर हो, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, और उनकी साइड्स क्या होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल। कहने के तौर पर अगर मैं ट्रायंगल की बात करूं, अभी मैं पूरा ब्रीफ में बताऊंगा क्राइटेरियाज। अगर ये पी क्यू आर की बात करें, मान लेते हैं ये एंगल सिक्सटी है, ये भी एंगल सिक्सटी है, ये एंगल सेवेंटी है, मान लेते हैं ये भी एंगल सेवेंटी है, ठीक है जी, ये एंगल फिफ्टी है, मान लेते हैं ये भी एंगल फिफ्टी है, तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो गए, सिमिलर। या तो सारे एंगल बराबर हो जाए या साइड प्रोपोर्शनेट हो जाए, तो इनकी साइड ऑटोमेटिकली प्रोपोर्शनेट होंगी। ये दस है तो ये आठ मिलेगी, ये बीस है, एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूं, ये सोलह मिलेगी, ये तीस है, वैसे तीस हो नहीं सकती, मान लो अट्ठाईस ले लो, ये अट्ठाईस है तो ये आपको चौदह मिलेगी। कितनी मिलेगी, जो भी मिलेगी, दस अपॉन में आठ, जो भी मिलेगी वो देख लेना, सेम प्रोपोर्शन आएगा। गॉट इट? तो इसको बोलते हैं बेटा सिमिलर फिगर्स, ठीक है जी। अब जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि एक बिल्डिंग का मॉडल होता है, ठीक है ना, ये असली की बिल्डिंग है, उसी बिल्डिंग के रिसेप्शन में जाओगे ना तो उसका एक मॉडल पड़ा होता है। जनरली ऐसा हेरिटेज जगहों पर होता है। आपने अगर आ, वो एक आध हेरिटेज प्लेसेस हैं, मैंने ऐसी देखी हैं, जहाँ पर जाओगे तो वहाँ पर पूरा वो किला विला तो बना ही हुआ है और उसके किले के अंदर एक छोटा सा मॉडल तैयार किया होता है। ये जनरली जब आप एक ऐसे घर लेने जाते हो जो वो जिसके अंदर वो एक हाइट्स वाले घर नहीं होते जिसमें एक ही बिल्डिंग के अंदर बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस चालीस चालीस मकान होते हैं और वहाँ स्विमिंग पूल भी है, तो उनका एक पूरी सोसाइटी बनी होती है। आप उस मकान को खरीदने जाओगे तो वो आपको एक ऑफिस में लेके जाएंगे, उस ऑफिस के अंदर एक मॉडल पड़ा होगा, मॉडल बिल्कुल हूबहू कॉपी होता है उस जगह का, बिल्कुल हूबहू कॉपी। वो वहीं से आपको समझा रहे होते हैं, देखो जी यहाँ पे लेक जा रही है, देखो यहाँ स्विमिंग पूल है, देखो ये कम्युनिटी सेंटर है, देखो यहाँ बच्चों के लिए स्कूल खोला हुआ है, ये जिम है, ये एंट्रेंस है, ये पार्किंग है, ये लिफ्ट एरिया है, ये ऐसा पूरा समझाते हैं उस मॉडल के अंदर ही। पूरा थोड़ा ना घुमा पाएंगे आपको, मॉडल में समझाते हैं, वो बिल्कुल प्रोपोर्शनेट होता है। अगर बिल्डिंग की लेंथ एक किलोमीटर होगी तो उसको वो टेन सेंटीमीटर रख देते हैं, वो एक प्रोपोर्शनेट, हर चीज को नाप कर वो प्रोपोर्शनेट। तो उन्होंने बिल्डिंग की लेंथ को कैसे नापा होगा, ये भी नापने के लिए सिमिलैरिटी, शैडो से नापते हैं, सूरज की उससे नापते हैं। अब आप बोलोगे सर उसको नापने के लिए तो ये यंत्र भी आ गए हैं आजकल, तो मोबाइल से आप नाप सकते हो चीज़ों को, ठीक है ना। तो एक मशीन भी होती है जो नाप लेती है लेंथ को, उसके अंदर जो एल्गोरिथम लगी है ना वो भी सिमिलर ट्रायंगल की है, यकीन मानो, ठीक है ना। तो सिमिलर ट्रायंगल की नहीं, सिमिलर फिगर्स की, तो सिमिलर फिगर्स होती है, ठीक है ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल, भाई बहुत सारे एग्जांपल हैं यार, बहुत सारे। आपने मेरा एक छोटा सा स्टैचू बनाना है, अगर आपको बढ़िया स्टैचू बनाना है तो आपको हर चीज का प्रोपोर्शन लेना पड़ेगा। You have to take the proportion of my nose to that nose. Sketching अगर आपको करनी है तो प्रोपोर्शनेट स्केचिंग होती है, ठीक है ना। इसके एक एक्सपेरिमेंट है, बहुत बढ़िया एक्सपेरिमेंट है, वो मैं आपको करके दिखाऊंगा शॉर्ट्स में, ठीक है ना। वो शॉर्ट्स में आएगा, जरूर देखना, बहुत जल्द आएगा। एक एक्सपेरिमेंट बहुत बढ़िया लाइट के साथ मैंने किया हुआ, वो आपको दिखाऊंगा, ठीक है ना, जिसके अंदर आपको यहां पता चलेगा। क्लियर है, डन है। तो सिमिलर फिगर्स आई थिंक आपको समझ में आ गई होंगी, जो सिमिलर हैं, छोटी बड़ी हो सकती हैं लेकिन प्रोपोर्शनेट हैं, ठीक है ना, डन, ओके। अब इस कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के जवाब देने फटाफट से आप लोगों को। ऑल सर्कल्स आर कॉन्ग्रुएंट या similar? All circles are congruent या सिमिलर? Answer is similar. देखो एक बात को याद रखना ना कि एक बात को याद रख लेना कि every congruent figure is similar but every similar figure is not congruent. All squares are similar या congruent? Answer is similar. All dash triangles are similar, isosceles या इक्विलेटरल? जल्दी जल्दी जवाब देते जाओ। Answer is equilateral. Two polygons of the same number of sides are similar if a their corresponding angles are equal.
दो पॉलीगन कब सिमिलर होंगे? जब उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे? Similar and their corresponding sides are proportional. जब उसकी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड क्या आएगी? प्रोपोर्शनल आएगी। बात समझ में आ गई? ठीक है जी। तो ये एक छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए थे, जो मैंने आपको बताया, ठीक है ना। अब बात करते हैं सिमिलैरिटी ऑफ टू ट्रायंगल्स की। दो ट्रायंगल्स को सिमिलर करने के लिए हमारे पास तीन क्राइटेरियाज हैं, ठीक है जी। वैसे दो ट्रायंगल जब सिमिलर होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, जब दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर होंगे तो उनकी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स प्रोपोर्शनेट होंगी और सारे के सारे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होंगे, ठीक है ना। तो देखो <clears throat> सिमिलैरिटी ऑफ टू ट्रायंगल्स की अगर बात की जाए तो ट्रायंगल ऐसे ले लो। सबसे पहला रूल आता है बेटा angle angle similarity criteria. Similarity criteria वो कहता है कि कोई भी दो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बराबर हो जाए। वैसे देखा जाए तो अगर दो बराबर हो जाएँगे तो तीसरा तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। यहां ध्यान से देखेंगे ट्रायंगल एबीसी और ये आ गया triangle PQR। If this is 70 degree, this is 70 degree, this is 75, this is 75, तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएँगे, सिमिलर। और ट्रायंगल के नाम क्या होंगे, name is important. Triangle ABC जो हो जाएगा वो सिमिलर हो जाएगा पी क्यू आर के by angle angle similarity criteria, ठीक है जी। दूसरा आता है बेटा साइड साइड साइड, ठीक है ना, साइड साइड साइड, ये आ गया PQR। If this is 7, this is 14, example के तौर पे कह रहा हूँ यार, छोटा बड़ा देख लेना, अगर रियलिटी चाहिए तो थोड़ा सा और थोड़ा सा रियलिस्टिक भी हो सकते हैं, ऐसी बात नहीं है हम लोग। If this is 5, this is 4, ठीक है जी, this is 10, let's say this is 8 and, uh, 5 ratio 4 हो गया। इफ दिस इज 15, 15 हो नहीं सकता, लेकिन फिर भी अगर मैं ले लूँ 15 ले लूँ, ठीक है जी, तो वो कितना आ जाएगा, 5 रेशो 4 है तो 5 बाय 4, 3 के टेबल से कटना चाहिए, तो ये 12 आ जाएगा, ठीक है जी, बात समझ में आ गई। अगर ऐसा है तो वैसे तो ये ट्रायंगल ही नहीं बन सकता, इनका सम इससे बड़ा होना चाहिए, लेकिन आपको समझाने के लिए अगर ऐसा है तो जो ए बी अपॉन में पी क्यू जो है वो बी सी अपॉन में क्यू आर जो है और जो ए सी अपॉन में पी आर है वो तीनों बराबर हैं, तो ये जो ट्रायंगल ए बी सी जो हो जाएगा वो सिमिलर हो जाएगा पी क्यू आर के by S S S similarity criteria. बात समझ में आ गई। इसके बाद बात करोगे वो आती है साइड एंगल साइड। अब यहां पर जो एंगल का गेम है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट सा रहेगा।
ठीक है ना। मान लेते हैं कि ये है 10 और ये है 8 और ये है 5 और ये है 4, तो यही वाला एंगल आपको बराबर करना है। अगर एंगल ए मान लो अगर ये 60 है और ये 60 है तो ही ये सिमिलर होंगे। ये 60 है और ये वाला 60 होता तो ये सिमिलर ना हो पाते। जिन दो साइड्स को आप प्रोपोर्शनेट कर रहे हो उन्हीं के बीच वाला एंगल बराबर होना चाहिए, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। तो एंगल ए जो है वो एंगल पी के बराबर है, ए बी अपॉन में पी क्यू जो है वो ए सी अपॉन में पी आर के बराबर है, तो वो ट्रायंगल क्या हो गए, सिमिलर हो गए। ए बी सी जो हो गया वो सिमिलर हो जाएगा पी क्यू आर के by side angle side. Clear है? ओके। इसके बाद एक रामबाण इलाज आता है जो तुम्हारा मित्र था, वो था सीपीसीटी, यहां हो गया CPST, corresponding parts of similar triangle, similar triangle. देखो वहां पर आप करते थे कि जब दो ट्रायंगल सिमिलर कॉन्ग्रुएंट होते थे तो सारे एंगल और सारी बची हुई साइड बराबर हो जाती थी। यहां पर अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं, यहां पर अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो उनके बचे हुए एंगल, मान लो आपने एंगल एंगल से किया तो एक एंगल बच गया वो भी बराबर होगा, तीनों साइड जो होंगी वो क्या होंगी, प्रोपोर्शन, बराबर नहीं। आपने दो ट्रायंगल को एस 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 से सिमिलर किया तो बचे हुए तीन एंगल है वो तीनों के तीनों ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएंगे बाय सीपीएसटी। यहां आपने दो साइड एक एंगल से किया, बचे दो एंगल वो ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएंगे, बची एक साइड वो भी क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिकली प्रोपोर्शनेट हो जाएगी, इक्वल नहीं होगी। ठीक है जी, साइड प्रोपोर्शनेट रहेंगी, एंगल बराबर रहेंगे। बात समझ में आ गई होगी I hope. चलें आगे, चलो। तो इस क्वेश्चन के अंदर दो मेरे हैं, एक आपका है। आपको फटाफट से बताना है कि कौन से दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर हैं, क्या ये सिमिलर हैं? हाँ, तो कौन सा क्राइटेरिया लगा और उन, और उन ट्रायंगल्स के नाम क्या हैं। क्या ये ट्रायंगल सिमिलर है? बिल्कुल, 60 60 के बराबर है, 80 80 के बराबर है, 40 40 के बराबर है। तो ट्रायंगल ए बी सी जो हो गया वो ट्रायंगल पी क्यू आर के बराबर हो गया, सिमिलर हो गया बाय एंगल एंगल, सिंपल। अब ये देखो जो ये 2 है ये 4 के बराबर है, ये 3 जो है ये 6 के बराबर और ये 2.5 जो है वो 5 के बराबर है। तो ये है तो सही। देखो जो ए बी है हमारा वो क्यू आर के सिमिलर है, प्रोपोर्शनेट है। जो बी सी है वो पी आर के है और जो सॉरी पी क्यू के है और जो पी आर के ही था, हाँ है ना, वो किसके था बेटा? पी आर के। और जो हमारा ए सी है, जो ए सी है वो पी क्यू के है। सबका रेशो क्या आ रहा है? टू बाय फोर यानी वन बाय टू, ढाई बाय पाँच यानी वन बाय टू, तीन बाय छः यानी वन बाय टू, तीनों वन बाय टू के बराबर आ रहे हैं। तो ट्राइंगल कौन कौन सा? ए बी सी जो हो जाएगा सिमिलर हो जाएगा क्यू आर पी के। किसके हो जाएगा? क्यू आर पी के। अब आपको चेक कैसे करना है, क्या ए बी क्यू आर के प्रोपोर्शनेट था? Yes. B C R P के था? यस। क्या ए सी क्यू पी के था? यस। नाम इज इंपॉर्टेंट। अगर आप यहाँ पी क्यू आर लिख दोगे ना पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, बाय एस एस एस। ठीक है जी। अब ये वाला आपका होमवर्क है, जल्दी से बता देंगे कि क्या ये ट्रायंगल सिमिलर है, हाँ तो सिमिलैरिटी क्राइटेरिया क्या होगा। ठीक है जी, डन है, आगे बढ़ेंगे। अब क्वेश्चंस करते हैं थोड़े सिमिलैरिटीज से रिलेटेड, कुछ सिमिलर फिगर्स होंगी उनसे कंक्लूजन निकालने होंगे या हमें सिमिलर ही प्रूव करना होगा। ये क्वेश्चन आसान है लेकिन इसमें अक्सर बच्चे एक गलती करते हैं, वो मैं आपको बताना चाहूंगा। दोनों ट्रायंगल सिमिलर गिवन है, कौन से? ऊपर वाला भी और नीचे वाला भी। एंगल बी ओ सी आपको दे रखा है 125, आपको सी डी ओ दे रखा है 70 डिग्री, आपको ये तीन एंगल निकालने हैं। कौन सा? डी ओ सी। तो पहले तो ये वाला एंगल निकाल लेते हैं, कैसे? Angle D O C plus angle B O C, इनका सम कितना दिया हुआ बेटा? 180, वो है लीनियर पेयर, ठीक है ना। डी ओ सी मुझे पता नहीं, बी ओ सी 125 डिग्री था, तो एंगल डी ओ सी आ गया बेटा हमारा, uh, विच इज 55 डिग्री आ गया, ठीक है जी। तो ये वाला आ गया 55। अब आपको निकालना है डी सी ओ, यानी ये वाला एंगल, वो, वो निकल जाएगा एंगल सम प्रॉपर्टी से। तो इन ट्रायंगल डी सी ओ एक एंगल है 125, सॉरी एक एंगल दे रखा है आपको 70 डिग्री का, एक एंगल अभी अभी आपने निकाला 55 का, और अब आप निकाल लोगे D C O 180 degree angle sum property, हाँ या ना। ये वाला एंगल निकल जाएगा एंगल सम प्रॉपर्टी से, वो भी कितना आया बेटा चेक करेंगे। तो एंगल डी सी ओ ये भी घूम फिर के आ गया 55 डिग्री का, ठीक है जी। अब गौर से देखना, ये वाला एंगल आ चुका है 55, ये भी आ चुका है 55। अब आपको निकालना है ओ ए बी, तो ये वाला एंगल कैसे आएगा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बता दो ये वाला एंगल कैसे आएगा। देखो अगर आपने ये लिखा है कि ये ऑल्टरनेट इंटीरियर से आएगा तो ये गलत है। ऑल्टरनेट इंटीरियर के लिए हमें ये दोनों लाइंस पैरेलल चाहिए, वो है नहीं। तो ये सबसे बड़ी मिस्टेक होती है हमारी। ये वाला एंगल जो है वो इस वाले एंगल के बराबर है, क्यों? क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर थे, तो सीपीएसटी से ये क्वेश्चन होने वाला है सॉल्व, ठीक है ना। अगर जहाँ आपने लिखा ऑल्टरनेट इंटीरियर वहाँ गए नंबर। तो जो एंगल डीसीओ है वो एंगल OAB के बराबर आएगा, because triangle, triangle ODC जो है वो सिमिलर दे रखा है ट्रायंगल OBA के। ODC जो है वो OBA के सिमिलर दिया हुआ है। बात समझ में आ गई? तो देयरफॉर एंगल OAB कितने डिग्री का आ जाएगा बच्चों? 55। तो सब कुछ ही 55 का यहाँ पर, हर माल 5 रुपए, ठीक है जी, 55 रुपए। आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है जी? अभी हमने क्वेश्चन किया था ना मोस्ट की पावर 10 इंपॉर्टेंट, वही सेम क्वेश्चन है लेकिन अलग तरीके से पूछा है। Diagonal AC and BD of a trapezium ABCD with AB parallel to CD intersect each other at point O. Same figure है, ABCD O पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। Using a similar criterion of two triangles, ठीक है जी, आपको प्रूव करना है वही AO अपॉन में OC, BO अपॉन में OD, ये पैरेलल दी हुई है आपको। अब सिमिलर का यूज करना है। देखो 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 क्या बोला, यूजिंग अ सिमिलैरिटी क्राइटेरिया। पहले हम लोगों ने एक कंस्ट्रक्शन की थी जिससे हमने ये प्रूफ किया था, अब वो नहीं, बीपीटी का इस्तेमाल नहीं करना, सिमिलैरिटी का इस्तेमाल करना, जो कि आसान भी है। अब देखना, in triangle AOB given to prove बढ़िया से, in triangle AOB and triangle COD, तो जो ये वाला एंगल है एंगल AOB COD के बराबर आ जाएगा, vertically opposite angle, angle AOB बराबर आ जाएगा COD के बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है जी। ये पैरेलल दे रखी है तो ये वाला एंगल भी इसके बराबर होगा, एंगल ABO बराबर होगा CDO के ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। अब पैरेलल था तो देयरफॉर ट्रायंगल AOB जो होगा वो सिमिलर हो जाएगा COD के by angle angle similarity criteria. अब अगर दो ट्रायंगल सिमिलर हैं तो साइड्स प्रोपोर्शनेट होंगी, तो, तो यहीं से पता चल जाएगा AO अपॉन में CO जो होगा वो OB अपॉन में OD के, वैसे तीसरी भी बराबर होगी लेकिन हमें उसको प्रूव करना ही नहीं। तो AO अपॉन में CO, AB अपॉन में CD और OB अपॉन में OD, ये तीनों आपस में क्या होते हैं, सिमिलर, प्रोपोर्शनेट। हमें दो चाहिए थी, हमने उन्हीं दो को उठा के बराबर कर दिया, हेंस प्रूव्ड। रीजन लिख देंगे बाय CPST। बात समझ में आ गई?
तो ये दोनों क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट हो गए। अगर ये लिखा नहीं आता कैसे करो, तो मैं आपको एडवाइस करूँगा सिमिलैरिटी से ही करना, वहाँ कंस्ट्रक्शन का पंगा है बाबू भैया, ठीक है ना। चलो, S and T are points on the side P R and Q R of a triangle P Q R. P Q R, S और टी कहाँ पर है? पी आर पर और क्यू आर पर, ठीक है जी। एस और टी, ठीक है जी, एस और एस लिख दिया, एस और टी कौन से एंगल बराबर दे रखे हैं? एंगल पी जो है वो एंगल आर टी एस यानी एस टी आर, दोनों मतलब एक ही बात है, आर टी एस के बराबर है। तो गिवन एंगल पी जो है वो एंगल आर टी एस के बराबर है। टू प्रूव, क्या प्रूव करना है बेटा आपको कि ट्रायंगल आर पी क्यू जो है वो सिमिलर है ट्रायंगल आर टी एस के। प्रूफ देखो, प्रूफ क्या है, ढंग समझना। कौन से ट्रायंगल है? आर पी क्यू, बड़े वाला ट्रायंगल को सिमिलर करना है आर टी एस के इस छोटू ट्रायंगल से। तो सिमिलैरिटी क्राइटेरिया ढूंढना पड़ेगा आपको कि किन की बात करें। तो देखो, एक तो ये एंगल बराबर है ही है, और दोनों ट्रायंगल में ये वाला एंगल कॉमन आ रहा है। देखो वैसे भी देखा जाए तो पूरे क्वेश्चन में साइड्स की बात तो कर ही नहीं रखी, जब कर ही नहीं रखी तो मैं कैसे बराबर कर दूँगा भाई, ए, भाई पॉसिबल ही नहीं होगा ना वो तो। तो यहाँ पर एंगल ही ढूंढना पड़ेगा। तो अब in triangle R P Q and triangle R T S, angle R जो होगा वो दोनों में क्या है बेटा, कॉमन है, ये कॉमन लिखा है, कॉम्बी फ्लेम नहीं लिखा, ठीक है ना। और जो एंगल इसके अंदर जो एंगल पी है वो एंगल किसके बराबर है, आर टी एस के, हाँ या ना। जो एंगल पी है वो किसके बराबर है, आर टी एस के। ये बात आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है। तो देयरफॉर ट्रायंगल आर पी क्यू जो हो गया वो सिमिलर हो गया आर टी एस के बाय एंगल एंगल, ये लिखना ना भूले। क्लियर हुई बात? क्लियर है? चलें आगे बढ़िया से। बस कॉन्सेप्ट सारे खत्म हो गए, क्वेश्चन धमाकेदार आएँगे अब। ये देखो मजेदार क्वेश्चन, प्रैक्टिकल नेचर का क्वेश्चन है ये। इसके ऊपर तो केस स्टडी इतनी सारी बनती है ना, मैं आपको क्या ही बताऊँ। मान के चलो ये केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है। अब वर्टि, अच्छा केस स्टडी के ऊपर भी टेन मिनट्स कॉन्सेप्ट आएगा, ठीक है ना। अब practical vertical pole of length six metre cast a shadow of four metre, ठीक है जी। एक छह मीटर का चार मीटर की शेडो कास्ट करता है, ठीक है। On the ground at the same time, same time मतलब अगर जो ये थीटा है वो ही थीटा कहीं ना कहीं यहाँ होगा। एक टावर 28 मीटर की शेडो कास्ट करता है, आपको उसकी हाइट बतानी है। सेम टाइम का मतलब होता है इंक्लिनेशन एंगल ऑफ सन। भाई देखो, या तो सन शैडो बनाता है या चाँद शैडो बनाता है, ठीक है ना, या बल्ब बना रहा होगा। अब बिल्डिंग के ऊपर तो बल्ब नहीं लगाओगे ना यार, ठीक है ना, पोल के ऊपर तो बल्ब नहीं लगाओगे, वहाँ तो चाँद या सूरज होगा। तो एट द सेम टाइम का मतलब हो गया <clears throat> जो इंक्लिनेशन एंगल है, ठीक है ना। अब देखो A B C P Q R, अब ध्यान समझो, <clears throat> in triangle A B C similar कर देते हैं पहले, एंड ट्राइंगल पी क्यू आर, जो एंगल ए है वो एंगल पी के बराबर है, ये बात गिवन है, और एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर है, ईच 90। तो ट्राइंगल ए बी सी जो हो गया वो पी क्यू आर के बराबर हो गया by angle angle, by angle angle, ठीक है जी। अब प्रोपोर्शनेट हो गया तो 6 अपॉन में एच बराबर होगा 4 अपॉन में 28 के। भाई साइड प्रोपोर्शनेट होंगी ना, काम हो गया। ये इतना सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इसके मल्टी लेवल बनाकर एक और बिल्डिंग दे देंगे, बोलेंगे सिमिलर कंडीशन पे बिल्डिंग की हाइट इतनी थी, बिल्डिंग की हाइट थी 106, बताओ उसकी शेडो कितनी होगी, ऐसे आ गया। तो ऐसा भी हो सकता है कि वो मल्टीपल बिल्डिंग्स बना दे आपके लिए, ठीक है ना। तो मैं इसको सॉल्व करना है 7, तो हमारी हाइट आ जाएगी 42 मीटर्स। कितनी आ गई बेटा ये 42। अब ये 106 है तो ये भी निकाल लेंगे, सेम कंडीशन है, बात समझ में आ गई है, क्लियर है। आगे चले, ये तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आपकी एनसीईआरटी का एग्जाम्पल नंबर 7। दो वक्त की रोटी छोड़नी है, इसको नहीं छोड़ना। क्या कह रहा है, a girl of height 90 centimetre is walking away from the base of a vertical lamp post at a speed of 1.2 metre per second. बोल, ये जो थी दीदी, ये यहाँ पर खड़ी थी, दीदी 1.2 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से आगे बढ़ रही है, ठीक है जी, ओके। जो लैंप पोस्ट है वो 3.6 मीटर अबव द ग्राउंड है। पहली बात तो ना फिगर नहीं दी होगी आपको, ये बनानी पड़ेगी। ये है 90 सेंटीमीटर की लड़की थी ना, तो 0.90 आ गया। ये आपको स्पीड दे रखी है 1.2 मीटर पर सेकेंड, ठीक है जी, और टाइम आपको दे रखा है 4 सेकंड तक चलती रही लड़की, ये रही 4 सेकंड। तो कितनी दूरी तय कर ली होगी बेटा, स्पीड इंटू टाइम होता है, स्पीड इंटू टाइम करो, 4.8 मीटर चल ली लड़की, कितना चली लड़की, 4.8 मीटर्स, ओके। अब यहाँ पर अगर बात करोगे, इसको लेट कर लो एक्स, आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है find the length of the shadow after 4 second. 4 second के बाद दीदी इधर आ गई, उनकी शेडो नीचे ही पड़ेगी, आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो let length of shadow be x, let लेंथ ऑफ शैडो भी एक्स। तो यकीन मानो आधी से ज्यादा बिल्डिंग की लेंथ ना शैडो वैडो से निकाली जाती है। आप बोलोगे सर हमें एंगल कैसे पता चलेगा? बेटा अब, अब तो बहुत आधुनिक चीजें हो गई हैं, वो बहुत ज़्यादा एंगल्स, अब आप तो, अ, इक्विपमेंट्स हैं ऐसे। पहले की बात करूं तो जंतर मंतर जाकर देखो, जंतर मंतर में शैडो से डेज बता देते थे, टाइम बता देते थे। आप जंतर मंतर जाओ, दिल्ली में हो दिल्ली में जाओ, जयपुर का जंतर मंतर से मुकाबला कोई नहीं है, जो हवा महल के पास है। मैं वहां गया हूं, कभी दोबारा गया तो मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा वहां पर और बताऊंगा कि टाइम कैसे, अ, वो कैलकुलेट करते हैं। या यूट्यूब पे जाकर देखोगे तो और भी बतेरी वीडियोस मिलेंगी, बहुत अच्छे लोगों ने अच्छा काम किया हुआ है वहां पर, ठीक है ना। वो सुबह से लेकर शाम तक वहां बैठे हैं, सुबह का टाइम, रात का टाइम, बहुत सारे इक्विपमेंट उस समय के हैं जब घड़ियां भी नहीं होती थी, तो सूरज की शैडो से सब कुछ होता था, सिमिलैरिटी से डेज मंथ ईयर्स बता देते थे। तो आप देखना वहां जाकर, लाजवाब चीज है वहां पर, अगर आप देखो तो सारा गेम शैडो से होता है, ठीक है ना। सूरज की शैडो से बहुत सारी चीजें नापी जाती हैं। तो ये 3.6 आ गया, ये 0.90 आ गया, ये एक्स हो गया, ये 4.8 हो गया, ठीक है ना। बस अब ये दोनों ट्रायंगल तो सिमिलर हैं ही हैं, ए बी सी डी ई, ये एक 90 90 है और ये कॉमन आ गया, हाँ या ना। ट्रायंगल सी डी ई जो हो गया वो सिमिलर हो गया ए बी सी के बाय एंगल एंगल। तो ये आ गया 0.90, ये आ गया 3.6, ये आ गया हमारा x और ये आ गया हमारा 4.8 प्लस एक्स, ठीक है ना। दिस अपॉन में दिस, दिस अपॉन में पूरा आएगा ना भाई, ठीक है जी। तो ये कटा वन बाय फोर पर, तो 4.8 plus x is equals to four x, 4.8 is equals to three x, ठीक है जी। तो हमारी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 1.6 मीटर। तो लड़की की जो शेडो है वो 1.6 मीटर की पड़ेगी। गॉट इट, क्लियर है? जो शेडो है वो 1.6 मीटर की होगी। सॉर्टेड है, चले आगे, चलो आगे देखेंगे। ये भी क्वेश्चन अच्छा है। कह रहे हैं ऑल्टीट्यूड एडी और सीएफ, ये ऑल्टीट्यूड है, intersect each other at the point P, P पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। मैं इसके दो पार्ट्स लेकर आया हूं, वैसे चार पार्ट्स हैं इस क्वेश्चन के, if I am not wrong, तो इतनी तो ये याददाश्त तेज है मेरी, तो ये आपसे भी हो जाएंगे, बहुत सिंपल है। ए ई पी सी डी पी, देखो ए ई पी इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को सिमिलर करना है, तो हो गया ना। देखो ये वाला एंगल इसके बराबर है और ये वाला 90, तो ये वाला भी 90, तो एंगल एंगल से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए बेटा हमारे, सिमिलर हो गए, एंगल एंगल से सिमिलर हो गए, ठीक है ना, डन है। चलो अगला पार्ट देखो, अगला पार्ट क्या रहा है, ए बी डी और C B E, A B A B D, A B D, हाँ ये रहा ना, अच्छा ए बी डी ये वाला ट्रायंगल, और सी बी ई कहाँ गया, सी बी ई ये वाले ट्रायंगल को करना है। तो उसके अंदर देखो बेटा एक तो कॉमन ही आ रहा है, एंगल बी इज कॉमन, ठीक है ना, और ये वाला एंगल 90 जो है वो इस वाले एंगल के बराबर है 90 के, तो ये भी एंगल एंगल से हो गया। तो ये दोनों के दोनों किससे हो रहे हैं बेटा, एंगल एंगल सिमिलैरिटी क्राइटेरिया से। किससे हो रहे हैं, एंगल एंगल से। तो कर लोगे, सिंपल क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। फिगर बनाएंगे जी खूबसूरत सी, आ जाओ। E is a point on the side AD produced of a parallelogram ABCD। एक पैरेललोग्राम है, क्या खूबसूरत पैरेललोग्राम बनाया है मैंने। ABCD एक पैरेललोग्राम है, BE intersect CD। देखो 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 क्या कर रहे हैं, E एक पॉइंट है on the produced AD, AD को आपने प्रोड्यूस कर दिया E तक, और वो इंटरसेक्ट कर रही है CD को F पर। BE जो है वो CD को F पर इंटरसेक्ट कर रही है। दोबारा, E is a point on the side AD produced to a parallelogram ABCD, BE intersect CD at F, ठीक है ना। शो दैट ABE जो है वो CFB के सिमिलर है, ABE जो है वो CFB के सिमिलर है। इन दोनों बड़े को छोटू के सिमिलर करना है, कैसे करोगे? हाँ जी, कैसे करोगे, कैसे करोगे, कैसे करोगे? देखो एक तो जो ये वाला एंगल है वो इसके बराबर है, एंगल सी जो है वो एंगल ए के बराबर है, क्यों? अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा जो ये वाला एंगल है वो इसके बराबर होगा, alternate interior angles, angle C F B बराबर होगा ए बी सी के, क्यों? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, तो देयरफॉर ये ट्रायंगल भी सिमिलर हो गए बाय एंगल एंगल। ये क्वेश्चन इसलिए लेकर आया, बच्चों से क्या नहीं बनती, फिगर नहीं बनती, तो फिगर बन गई। क्लियर है, नो डाउट। चले आगे, चलो ये क्वेश्चन भी बहुत आसान है यार, ये भी आप एंगल एंगल और सीपीएसटी से कर सकते हो। तो कुछ क्वेश्चन की डिस्कशन जरूरी होती है, बच्चों को एक पुश देना बहुत जरूरी है। जरूरी नहीं है कि सारे क्वेश्चन क्लास के अंदर टीचर ही कराए, क्योंकि आप नए क्वेश्चन कैसे दे-, देख पाओगे। मतलब स्पून फीडिंग वाला काम तो मैं नहीं करता, बाकी का पता नहीं, मेरे से स्पून फीडिंग नहीं होती। आप मेरे पुराने जितने भी अलग-अलग चैनल्स पर या वीडियोस उठा के देख लो, मैंने स्पून फीडिंग नहीं की। टेंथ को तो नहीं पढ़ाया, लेकिन अगर आप पुराने वीडियो जाकर देखो मेरे, तो उसके अंदर कहीं पर भी आपको लगेगा कि सर सेल्फ डिपेंडेंट होना सिखा रहे हैं हमको, ठीक है ना। पिछले भी आप देख लो उठाकर, मैंने बोला है कि ये खुद करना है, ये खुद करना है, ये खुद करना है, क्योंकि वो होगा। मैं इत-, कॉन्सेप्ट इतना तगड़े तरीके से बता दिया, इतने तग, उस पर इतनी मेहनत कर लो आप कि क्वेश्चन तो कुछ भी नहीं बचेगा। देखो ना, आपको खुद हो जाएगा, मेरी जरूरत ही नहीं है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में पढ़ के बताओ किस क्राइटेरिया से होने वाला है ये। A B C A M P, A B C A M P, ये दो ट्राइंगल्स हैं, राइट एंगल है, ठीक है जी।
Prove that ABC AMP के सिमिलर। जल्दी से बता दो, पांच तक गिनूंगा कि कौन कौन से सिमिलैरिटी क्राइटेरिया, किस सिमिलैरिटी से ये हो जाएगा। एक, दो, तीन, चार, पांच। तो आपने अगर बताया है एंगल एंगल तो बिल्कुल ठीक हुआ आप। तो देखो एक तो ये एंगल आ गया कॉमन, एंगल ए क्या आ गया बच्चों, कॉमन आ गया, और एक आ गया हमारा 90। तो एंगल एंगल सिमिलैरिटी क्राइटेरिया से ये दोनों क्या हो जाएंगे सिमिलर, और ये आ जाएगा बाय सीपीएसटी, ये आ जाएगा बच्चों बाय सीपीएसटी। बात समझ में आ गई, सॉर्टेड है, क्लियर है, मजेदार। चले आगे, चलो अब <laughs> ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब शायद ये इकलौता ऐसा क्वेश्चन है जो बढ़िया है। 6.3 में चार क्वेश्चन आपको बढ़िया मिलेंगे, दो मैं करा चुका हूं, तीसरा ये है, एक और है फोर्टीन्थ, वो आपको खुद करना है, ठीक है जी। ना हो तो कमेंट में बता देना कि सर ये नहीं हुआ, उसकी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन क्वेश्चन दमदार है, क्वेश्चन इतना बढ़िया है। 14 और सिक्सटीन क्वेश्चन दमदार क्वेश्चन है, कर लेना। 16 तो ये देखते ही हो जाएगा, लेकिन जो 14 है उसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। चलो क्या कह रहा है, एबीसी, एबी और बीसी, ठीक है जी, and median AD of a triangle ABC respectively proportional to the side PQ, QR and median PM। तो गिवन क्या प्यारे बच्चों, गिवन ये है, ध्यान से पढ़ो अगर क्वेश्चन तो, जो AB अपॉन में PQ, BC अपॉन में QR और AD अपॉन में PM जो है वो प्रोपोर्शनेट है। AB, BC, AD proportionate है PQ, QR और PM के। तो AB PQ के, BC QR के, AD PM के प्रोपोर्शनल है, ठीक है जी, ओके। टू प्रूव, आपको प्रूव करना है, आपको प्रूव करना है कि जो बड़े वाले ट्रायंगल हैं वो आपस में सिमिलर है, और ये आपको मीडियन भी दे रखा है, AD एंड PM क्या है, मीडियंस है, क्या है, मीडियंस है। AD और PM क्या है, मीडियंस है, ठीक है जी, बात समझ में आ गई। चलो अब हम देखेंगे प्रूफ, बहुत ही सरल सा प्रूफ है, ध्यान से देखना। AB अपॉन में PQ, ये आ गया बेटा, AB अपॉन में PQ, BC अपॉन में QR और AD अपॉन में PM, ये हमको गिवन है। क्या मैं BC को ट्वाइस ऑफ BD और ट्वाइस ऑफ QM लिख सकता हूं? AB अपॉन में PQ, क्या मैं BC को ट्वाइस ऑफ BD और क्यू आर को ट्वाइस ऑफ क्यू, क्योंकि वो मीडियन था तो उसको लिख सकता हूं ट्वाइस ऑफ क्यू एम, और इसको एज इट इज रहने देते हैं। टू से टू कटा, तो जो ए बी अपॉन में पी क्यू है और बी डी अपॉन में क्यू एम है, क्या वो ए डी अपॉन में पी एम के बराबर आएगा? टू से टू कट गया। अगर ऐसा है, ये साइड इसके, मैं रेड कलर से आपको बहुत अच्छे तरीके से बता दूंगा, ये वाली साइड इसके, ये छोटी साइड इसके, और ये साइड इसके प्रोपोर्शनेट आ गई है बेटा। तो, तो देयरफॉर ट्राइंगल ए बी, कौन सा, ए बी डी सिमिलर हो गया पी क्यू एम के बाय साइड साइड साइड, है ना, ये हो गया ना। तो उससे हमें क्या मिला? हमें ये थोड़ा करना था, हमें तो भाई बड़े ट्रायंगल्स को करना था। लेकिन ये मैंने क्यों किया? क्योंकि मुझे ये वाला एंगल बराबर चाहिए था, इसके बिना हो ही नहीं सकता। आप ध्यान से देखो, हमें ए बी अपॉन में P Q, B C upon में क्यू आर गिवन थे। बड़े ट्रायंगल को सिमिलर करने के लिए या तो मुझे ये एंगल मिल जाए या ये तीसरी साइड भी प्रोपोर्शनेट आ जाए। तीसरी साइड प्रोपोर्शनेट करना कठिन है क्योंकि कोई उसके बारे में बात नहीं कह रखी, तो बचा है एंगल। तो हमें किसको करना पड़ेगा? एंगल को। और एंगल कैसे कर लिया? इन दोनों छोटे ट्रायंगल को सिमिलर कर दो, उनके बीच का एंगल बराबर आ जाएगा। तो एंगल जो ए बी डी है वो बराबर आ जाएगा पी क्यू एम के by C P S T. Now अब बड़े ट्रायंगल पे धावा बोल दो। Now in triangle A B C and triangle P Q R, बड़े ट्रायंगल पे धावा बोल दो। अब जो एंगल बी है वो एंगल क्यू के बराबर आ गया, proved above. A B upon में पी क्यू जो है वो बी सी अपॉन में क्यू आर के बराबर ऑलरेडी दिया हुआ था, ये गिवन था। तो देयरफॉर ट्रायंगल ए बी सी जो हो गया वो सिमिलर हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर के बाय एस ए एस। यही प्रूफ करना था। ठीक है जी, बात समझ में आ गई, डन है। तो ये था हमारा सिमिलैरिटी क्राइटेरियाज से रिलेटेड बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चंस, अच्छे अच्छे क्वेश्चन, कोई हल्का नहीं था। बात समझ में आ गई। तो आज का कंटेंट इतना ही है बच्चों। अगर आपको ऐसा लगा कि यार कुछ क्वेश्चंस और होने चाहिए थे, किसके, इसके, तो मैं बहुत जल्द कुछ मेंटीज लेकर आ रहा हूं। आप तब तक अपना सारा ट्राई कर लो। देखो मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था बहुत जल्द एक लाइव मेंटी होगी जिसके अंदर हम लोग circles, area related to circles, triangles, या अगला मान लो चैप्टर सरफेस एरिया भी हो जाएगा तो वो, तो हम आपको प्रिपेयर करते रहना है।
एक हम डाउट सेशन भी लेकर आएंगे, आपके सवाल हमारे जवाब, और एक हम लेकर आएंगे मेंटी। ये बात आग की तरह फैल जानी चाहिए और मुझे पता है आपको मेंटी की सख्त ज़रूरत है कि ताकि हम आपको भी जज कर पाए और आप अपने आप को जज पर कर पाओ कि क्या हम स्टैंड कर पा रहे हैं। तो बहुत जल्द ऐसा एक मेंटी सेशन लेकर आऊँगा। तब तक आप इस सारे कॉन्सेप्ट्स को प्रिपेयर करके प्रैक्टिस कर लो और जो डाउट हो कमेंट में डालने की कोशिश किया करो कि ताकि हम आने वाले लेक्चर्स में या वहीं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें। ठीक है जी, तो मिलूंगा आपसे अगली क्लास में नए वीडियो के साथ, नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.